Assalamu alaikum dear students, welcome in UR Maths. Today we'll discuss very important topic relations and functions. आज के टॉपिक में जो है हम डिस्कस करने वाले हैं कि रिलेशन बेसिकली क्या होते हैं और functions क्या होते हैं। Functions और Relations को जस्ट हम डिस्कस करेंगे। Functions की जो आगे फर्दर टाइप्स होती हैं उसको इंशाल्लाह हम जो है वो नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे कि functions की जो टाइप्स हैं वो क्या होती हैं और उसको जो है वो किस तरह से हम जो है वो डिस्कस करेंगे, डील करेंगे, वो देखेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में। आज हम जो है वो इन दोनों को ही डिस्कस करेंगे। सिर्फ अभी मैं आपको Relations का बता रहा हूँ कि बेसिकली Relations जो होते हैं वो मैथ्स में क्या होते हैं। अच्छा, तो अब रिलेशन क्या होता है जी? हमारे पास अगर दो सेट्स हों और दो कोई नॉन एम्प्टी सेट्स हों। अब नॉन एम्प्टी सेट्स का मतलब क्या है? फॉर एग्जांपल मैं जो है वो आपको एग्जांपल के ज़रिए बताता हूँ। सबसे पहले तो अब फॉर एग्जांपल मेरे पास एक ये सेट है और दूसरा हमारे पास जो है वो ये सेट है, ठीक है। इस पर जो है हमारे पास जो है यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं ए बी और सी ये रख लूँ और यहाँ पे भी जो है मैं कुछ एलिमेंट्स रख लूँ वन टू थ्री। इसको फॉर एग्जांपल आप नाम दे दें ए का, इसको आप नाम दे दें फॉर एग्जांपल बी का। अच्छा, तो इसमें हमारे पास क्या होता है रिलेशन में, the connection between two non empty sets. किसी भी दो नॉन एम्प्टी सेट्स के दरमियान जो कनेक्शन होता है एलिमेंट्स का वो क्या कहलाता है? बेसिकली रिलेशन कहलाता है। अब देखें इसमें रिलेशन क्या हो सकता है, ए का जो है वो वन के साथ हो सकता है, बी का टू के साथ हो सकता है, सी का थ्री के साथ हो सकता है। इनका जो कनेक्शन है वो क्रॉस कनेक्शन भी हो सकता है, ए का टू के साथ, ए का थ्री के साथ या ए का वन के साथ, बी का किसी भी के भी साथ, लेकिन कनेक्शन जो होना चाहिए वो लीनियर होना चाहिए। लीनियर का मतलब क्या है कि कोई एक एलिमेंट किसी एक एलिमेंट के साथ ज्वाइन हो। ऐसा नहीं हो सकता कि ये दोनों जो हैं इन दोनों के साथ ज्वाइन हो या इस तरह से कुछ हो जाए। दो एलिमेंट किसी एक के साथ ज्वाइन नहीं कर सकते रिलेशन के अंदर भी और फंक्शन में भी, ठीक है। तो ये हमारे पास जो था वो बेसिकली रिलेशन था कि रिलेशन में हमारे पास क्या होता है। इसकी अगर मैं आपको जो है वो डेफिनेशन लिख दूं तो वो क्या होती है, the connection between two non empty sets. किसी भी दो नॉन एम्प्टी सेट्स के दरमियान जो कनेक्शन होता है उसको हम क्या बोलते हैं, रिलेशन। अब देखें बेटा, ये जो ए और बी हमारे पास दो सेट्स हैं, ये दोनों के दोनों नॉन एम्प्टी है। नॉन एम्प्टी का मतलब क्या है कि इस सेट के अंदर भी कुछ ना कुछ एलिमेंट्स पड़े हुए हैं, इस सेट के अंदर बी के अंदर भी कुछ ना कुछ एलिमेंट्स पड़े हुए हैं, तो ये जो है वो एक नॉन एम्प्टी सेट है, ठीक है। तो ये होता है रिलेशन। अगर हम जो है वो इसकी डेली लाइफ में हम देखें कि इसकी जो है कोई एग्जाम्पल डिस्कस करना चाहें तो हमारी जो एज होती है और जो हमारी हाइट होती है, ठीक है, अगर इसकी हम डेली लाइफ में एग्जांपल डिस्कस करना चाहें तो उसकी जो परफेक्ट एग्जांपल हो सकती है वो क्या हो सकती है, हमारी जो एज होती है और हाइट होती है, इनका जो है वो आपस में कनेक्शन होता है। किस तरह से होता है, जैसे जैसे जो है वो आपकी एज इंक्रीज होती जाती है वैसे वैसे जो है वो आपकी हाइट में भी जो है वो फर्दर इंक्रीज आता जाता है। ऐसा नहीं होता, बहुत ही कम केसेस में ऐसे होता है, रेयरली केसेस में होता है कि कोई जो आदमी है उसकी जो एज, जिसे हम कहते हैं कि इसकी जो एज है, सॉरी इसकी जो हाइट है बिल्कुल ही इंक्रीज़ नहीं हो रही, जितना इसे जो है हमने दस साल पहले ही देखा था या पाँच साल पहले देखा था, आज भी ये उतना ही। तो माइनर केसेस में ऐसे होता है कि किसी बंदे की जो हाइट है वो नॉर्मली तौर पे जो है वो इंक्रीज़ ना हो, लेकिन जो है वो अदर केसेस में क्या होता है, नॉर्मली क्या होता है कि एज के साथ साथ जो है वो हाइट भी इंक्रीज होती जाती है। फॉर एग्जांपल अगर मैं अपना ही डिस्कस करूं तो आज से अगर मैं फॉर एग्जांपल दस साल पीछे चला जाऊं तो मेरी जो हाइट थी वो कुछ और थी, अभी जो है मेरी एज इंक्रीज़ हुई है तो एज के इंक्रीज़ होने के साथ साथ जो है वो मेरी हाइट भी इंक्रीज़ हुई है। तो इनका जो है वो आपस में कनेक्शन है एज का और हाइट का, ठीक है। अच्छा, उसके बाद जो है हम किसको डिस्कस करते हैं, नेक्स्ट हम जो है वो अपना डिस्कस करते हैं कि बेसिकली functions क्या होते हैं। फंक्शन का जो टॉपिक है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आपने अच्छी तरह से जो है वो समझना है। अच्छा, अब देखें बेटा फंक्शन की सबसे पहले जो है मैं आपको डेफिनेशन लिख देता हूँ। A special relation in which one and only one element of set A maps with only one element of set B। अब देखें यहाँ पे जो है मैंने डेफिनेशन लिखी तो डेफिनेशन से आपको कुछ भी समझ नहीं आई होगी कि बेसिकली functions जो है वो होते क्या हैं। इसको भी मैं आपको जो है वो एग्जांपल के ज़रिए ही डिस्कस करते हैं। इस पर भी हम जो है वो कुछ नंबर सपोज कर लेते हैं, सेम ले लेते हैं ए बी एंड सी। यहाँ पे भी जो है मैं इधर ले लेता हूँ वन टू एंड थ्री, इसको नाम दे देते हैं जी, इस जो सेट है इसको हम नाम दे देते हैं ए का, इसको हम नाम दे देते हैं बी का, ठीक है। अब देखें इसमें वो कह रहा है कि अ स्पेशल रिलेशन, दो सेट्स के दरमियान ऐसा special relation in which one and only one element of set A, set A का कोई सा भी जो एक एलिमेंट है वो मैप करता है, इमेज बनाता है सेट बी के अंदर किसी एक एलिमेंट के साथ ही, सही है। या ऐसे हो सकता है ए जो है वो टू के साथ इमेज बना ले, या हो सकता है कि ए जो है वो थ्री के साथ बना ले, या ए जो है वो वन। ऐसा नहीं हो सकता कि ए वन के साथ भी इमेज बनाए और ए जो है वो टू के साथ भी इमेज बनाए। कोई सिंगल एलिमेंट जो है वो किसी दो एलिमेंट्स के साथ जो है वो इमेज नहीं बना सकता फंक्शन के अंदर। दोबारा सुन लें, functions में जो सेट ए का सिर्फ एक जो एलिमेंट है वो सेट बी के दो एलिमेंट्स के साथ इमेज नहीं बना सकता। एक बंदे की जो है वो दो इमेजेस जो है वो नहीं बन सकती, इनकी जो है वो लीनियर इमेज बनेगी, सिंगल इमेज बनेगी, ठीक है। अच्छा, अब इसमें जो है वो आपको समझ तो लगी होगी कि फंक्शन क्या होता है कि इसमें एक ऐसा स्पेशल टाइप होती है रिलेशन की जिसमें जो है वो सेट ए का हर एलिमेंट जो है वो सेट बी के साथ मैप करता है, लेकिन उनकी जो मैपिंग होनी चाहिए वो क्या होनी चाहिए, यूनिक किस्म की होनी चाहिए। यूनिक किस्म की मतलब ये है कि हर सिंगल एलिमेंट हर सिंगल एलिमेंट के साथ जो है वो इमेज बना रहा हो। इनकी इमेज जो है क्रॉस भी हो सकती, बी मतलब वन के साथ भी बना सकता है, सी टू के साथ भी। ऐसा नहीं है कि इनको आमने सामने ही बनाएं, ये क्रॉस भी बना सकते हैं। अच्छा, इसमें जो है वो कुछ जो है वो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स भी हैं, वो भी मैं आपके साथ जो है वो शेयर कर देता हूँ। अच्छा, इसमें जो है वो इम्पोर्टेंट अगर मैं बात आपको बताऊं तो वो क्या है जी, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। सबसे पहला जो है वो क्या है, functions should be non empty. Jin functions को जो आप डिस्कस कर रहे हैं वो फंक्शन जो है वो क्या होना चाहिए, शुड बी नॉन एम्प्टी। अच्छा, सबसे पहली बात तो हो गई ये कि जो फंक्शन होने चाहिए वो क्या होने चाहिए, नॉन एम्प्टी होने चाहिए। दूसरा जो है वो क्या होना चाहिए, दूसरी बात ये है कि every element, every element of set A should have some image in set B. ये इंपॉर्टेंट है, जरा समझने वाली बात है कि क्या होता है कि सेट ए में जो हर एलिमेंट है उसकी कोई ना कोई इमेज होनी चाहिए सेट बी के अंदर। मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं हो सकता कि ए जो है वो टू के साथ बना ले, सी जो है वो थ्री के साथ बना ले और बी भी थ्री के इसके साथ बना ले, सॉरी जो है वो सी और मतलब ए सी जो है वो थ्री के साथ भी बना ले, सी जो है वो वन के साथ भी बना ले और जो बी है उसको जो है आप किसी के साथ मैप करवाएं ही ना, तो ऐसा नहीं हो सकता। ये ज़रूरी है कि सेट ए का हर एलिमेंट किसी के साथ, किसी ना किसी के साथ जो है वो अटैच होना चाहिए, इमेज बनानी चाहिए। तो ये इसका सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि सेट ए का हर एलिमेंट सेट बी में कोई ना कोई इमेज बनाए लाजमी। तो ये फंक्शन की डेफिनेशन को पूरा करता है। अच्छा, उसके बाद जो है वो तीसरी इसमें जो है मैं बात अगर आपको बता दूं तो थर्ड इसमें जो पॉइंट होगा वो क्या होगा, Two or more elements in set A can have some image in B। अच्छा क्या है जी, आप देखें फॉर एग्जांपल जो है वो यहाँ पे वन टू थ्री है, तो यहाँ पे अगर मैं एक्स वाई जी ले लूँ तो इसमें हमारे पास इसको नाम दे दूँ ए का, इसको मैं नाम दे देता हूँ बी का। इसमें क्या है, वो क्या कह रहा है कि two or more elements in a set A can have some image in B, कि वो कह रहा है कि दो या दो से ज्यादा जो एलिमेंट्स हैं सेट ए के वो सेट बी के सिंगल एलिमेंट के साथ जो है वो इमेज बना सकते हैं। मतलब इस तरह से ये वन जो है वन भी जी के साथ हो सकता है, टू भी जी के साथ हो सकता है, थ्री भी जी के साथ हो सकता है, लेकिन ऐसे नहीं हो सकता कि इधर से एक सिंगल एलिमेंट जो है वन जो है वो भी एक्स के साथ बनाए और वाई के साथ भी बनाए। मतलब एक सिंगल एलिमेंट दो चीजों के साथ इमेज नहीं बना सकता, कोई हर सिंगल एलिमेंट सेट बी के सिंगल एलिमेंट के साथ ज्वाइन हो सकता है। दोबारा समझ लें इस बात को, ये बात जो है वो एक पॉइंट में मैं दो पॉइंट आपको समझाऊंगा। फॉर एग्जांपल ए बी और सी है और ये फॉर एग्जांपल वन टू थ्री है। क्या हो सकता है और क्या नहीं हो सकता, सबसे पहले मैं बता रहा हूं कि क्या पॉसिबिलिटी है। इसका जो हर एलिमेंट है वो सेट बी के किसी एक सिंगल एलिमेंट के साथ मैप कर सकता है, चाहे आप सबको किसी एक के साथ करवा दें, इसमें जो है वो कोई हर्ज नहीं है, आप जो है वो इस तरह की मैपिंग करवा सकते हैं। मतलब सेट ए का हर एलिमेंट सेट बी के किसी एक एलिमेंट के साथ भी इमेज बनाए तो नो इश्यूज, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता। क्या नहीं हो सकता वो मैं आपको जो है वो बता देता हूँ। अच्छा, ऐसा नहीं हो सकता कि ए भी जो है वो ए वन के साथ भी इमेज बना रहा है, ए जो है वो टू के साथ भी इमेज बना रहा है और ए जो है वो थ्री के साथ भी इमेज बना रहा है। किसी एक एलिमेंट की एक से ज्यादा इमेजेस नहीं हो सकती। इमेज जो है वो यूनिक होनी चाहिए। यूनिक का मतलब ये है कि उनकी इमेज सिंगल बननी चाहिए। एक सिंगल एलिमेंट किसी दो या दो से ज्यादा एलिमेंट्स के साथ जो है वो इमेज नहीं बना सकता। ठीक है, तो ये है जी, ये चार इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि functions को आप जो है वो रिप्रेजेंट किस तरह से करते हैं, इनकी जो मैथमेटिकल नोटेशन होती है वो किस तरह से होती है वो भी मैं आपको बता देता हूँ।
इनकी जो है वो नोटेशन किस तरह से होती है, इनकी नोटेशन फॉर एग्जांपल अगर हम देख लें तो वो होती है y is equals to f of x, ठीक है। अब इसमें y क्या होता है, x क्या होता है और f क्या होता है। Y जो होती है वो इसमें होती है फंक्शन की आउटपुट, जो आपका रिजल्ट निकलता है। X क्या होती है, इनपुट होती है जो आप नंबर देते हैं। और f क्या होता है, f basically कोई ना कोई फंक्शन होता है। आपको जो है मैं एक सिंपल एग्जांपल के साथ जो है वो यही बात समझा देता हूँ। फॉर एग्जांपल हमारे पास आ जाए y is equal to three x, हमारे पास जो है वो ये एक जो है रिलेशन हो और हमें बता दिया जाए कि x की जो वैल्यू है वो वन है। अब देखें x जो है वो इनपुट हमें दे रहा है, ठीक है। अगर हम इस रिलेशन में ये वाली इनपुट जो है वो अप्लाई कर दें तब हमारे पास क्या आउटपुट निकलेगी वो हम देखते हैं। अब देखें y is equal to three into जो इनपुट है उसकी जगह मैं क्या रिप्लेस कर दूंगा, वन, तो y is equal to three one ज़ा थ्री। अब देखें वन क्या था, एज अ इनपुट यूज किया तो हमारे पास जो आउटपुट आई वो क्या आई है, थ्री आई। किस में यूज करने से, इस फंक्शन में, इस रिलेशन में। ये जो थ्री है इस फंक्शन को यूज करते हुए हमें आउटपुट इनपुट दी गई, इनपुट को यूज करते हुए आपने जो है वो क्या निकाल लिया, आउटपुट निकाल लिया। इसकी जो है वो सिंपल एग्जाम्पल जो है वो ये होती है, जैसे घरों में हमारे जो है वो जूसर मशीन होती है जिसमें हम जो है फॉर एग्जांपल जो कैरेट होती है अगर हम उसको ऊपर से डालते जाएं नीचे से जो है वो हम क्या निकालते जाते हैं, जैसे जैसे कैरेट ऊपर से डालते जाएंगे वैसे वैसे हमें जो है वो नीचे से जूस जो है वो मिलता जाएगा कैरेट का, ठीक है। ऐसा नहीं हो सकता कि ऊपर से जो है वो आप कैरेट डाले ना, इनपुट डाले ना और नीचे जो है वो आप बर्तन रख के खड़े हो जाएं भाई कि यहाँ से जो है वो जूस के खजा जूस के ख़जाने निकलेंगे, तो ऐसा नहीं हो सकता। जब तक आप ऊपर से इनपुट नहीं देंगे तो आपको जो है वो कोई भी आउटपुट नहीं मिलेगी, ठीक है। यही था जी हमारा आज का टॉपिक। उम्मीद है आपको जो है इसमें हर सिंगल पॉइंट समझ लग गई होगी। अगर आपको फिर भी किसी किस्म का डाउट हो तो आप जो है वो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।